हेलो गाइज, वेलकम तो स्पोर्ट्स फ्लाशेज और आप देख रहे हैं क्रिकेट अन्नोस, क्रिकेट थी अंसुनी कहानिया, मेरे साथ सौरवेदुवंशी गाइज, 2004 में एक ऐसा अमेजिंग इंसिनेंट हुआ था, जिसने इंडिया और पाकिस्तान के दो क्रिकेटिंग लेजेंड्स को साथ में लाकर खड़ा कर दिया था जिहां, बात है 2004 चैंपिन्स ट्रॉफी की, पाकिस्तान के स्टार डाट्समेन यूनिस खान बुरी तरह स्ट्रगल कर रहे थी होटल में बैठे-बैठे, सोच रहे थे कि उनका करियर किस तरफ जा रहा है रन नहीं बन पा रहे थे, टेकनिक में प्रॉब्लम्स आ रही थी, वो सोच रहे थे, हेल्प ली जाए तो किसकी ली जाए सडली एक नाम उनके दिमाग में आता है, और वो अपने होटल रूम में जाकर उस नंबर को डाइल करते हैं और बोलते हैं कि क्या आप मुझे पांच मिनिट दे सकते हैं और फोन रख देते हैं दस मिनट बाद ही उनके गेट पर एक नौक होती है, ठक ठक जब वो गेट खोलते हैं तो सामने खड़े इंसान को देखकर वो चौक जाते हैं गाईज सामने खड़े थी दा ग्रेट राहूल द्राविड जी हां यूनस खान ने राहूल द्राविड को मदद के लिए बुलाया था इंडिया और पाकिस्तान दौनों ही चैंपिन्स ट्रॉफी खेलने इंग्लेंड रुकी हुई थी राहूल द्राविड से 5 मिनिट मागने के बाद यूनस कान को ये बिल्कुल भी बिलीव नहीं हुआ कि ये तो सेम क्रिकेटर मेरे गेट के बाहर आके खड़ा है राहुल रविड ने उन्हें पांश मिर नहीं अगले आदे घंटे टेकनिक के बारे में समझाया और बताया कहां वो गलतिया कर रहें गाइस उस अमेजिंग मास्टर क्लास के बाद यूनिस खान का करियर हाइट चला गया दस हजार रण से यदा टेस्ट मैश में रण बनाएं ट्रिपल सेंट्री लगाई और उनका करियर ऐसी उचाईयों पर पहुचा जिनकी उन्हें कभी उमीद नहीं थी दोस्तो ऐसे ही अमेजिंग किस्से और अंसुनी क्रिकेटिंग कहानियों के लिए आप देखते रहें क्रिकेट अन्नोंस ओनली ओन स्पोर्ट्स फ्लैशें